Hello everyone, this is Alex Smith and welcome to Knowledge the Ambition. So इस सेशन का हमारा टॉपिक है new genes of a parasitic flowering plant has recently been discovered. हाल ही में डिस्कवरी की गई है एक न्यू जीन्स की जो कि है एक parasitic flowering plant और इसे खोजा गया है the Nicobar group of islands में। तो इसी के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। तो जनरली सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यदि बात की जाए पैरासिटिक प्लांट्स की तो ये वो प्लांट्स होते हैं जो अपने न्यूट्रिशन के लिए जो है वो किसी अदर होस्ट प्लांट पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। ये उगते भी उसी होस्ट प्लांट के ऊपर हैं, ठीक है, आप अपना न्यूट्रिशन के लिए भी उसी प्लांट के ऊपर डिपेंड करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर तस्वीर में देख सकते हो, ये आपका यहाँ पर होस्ट प्लांट है और होस्ट प्लांट के ऊपर आपका एक flowering plant उगाया है, ठीक है। ये प्लांट जो होगा ये आप अपने न्यूट्रिशन के लिए पूरी तरह से इस होस्ट प्लांट पर डिपेंड होगा। तो इसी प्रकार के एक जीन्स की खोज की गई है in the Nicobar group of islands में। A new genus of parasitic flowering plant has recently been discovered from the Nicobar group of islands. तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कि किस प्रकार की ये जीन्स है, ठीक है, नाम क्या है इसका। तो आगे बढ़ने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। The jeans Septemeranthus, ये इस जीन्स का नाम है जिस प्रकार जो आपका parasitic flowering plant discover हुआ है from the Nicobar group of islands. तो इसका नाम क्या है, ये बिलोंग करता है जीन्स Septemeranthus, ठीक है। It grows on the plant species horsey Horsfieldia glabra, ठीक है, Horsfieldia glabra Blume Warb, ये प्लांट की स्पीशीज है, ठीक है। और इसी प्लांट की स्पीशीज पर जो आपका डिस्कवर किया गया है new parasitic flowering plant from the group Nicobar group of islands, जो कि बिलोंग करता है Septemeranthus जीन्स को। तो इन्हीं स्पीशीज के प्लांट्स के ऊपर ये मेनली ग्रो करते हैं, ठीक है। The parasitic flowering plants की बात करें तो have a modified root structure, इनका एक मॉडिफाइड root structure होता है जो कि स्प्रेड होता है on the stem of the tree, जो भी host tree होता है उसके स्टेम में स्टेप स्प्रेड होता है, ठीक है, उनका root structure, and are anchored inside the bark of the host tree. Mainly जो आपका host tree होगा उसके बार्क के अंदर ही ये आपके उगाते हैं, ठीक है, वहीं से। The plant was found on the periphery of the tropical forest in one of the biodiversity hotspots referred to as the Nicobar group of island. तो ये आपका मेनली फाउंड हुआ है कहाँ पर, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में, in the one of the biodiversity hotspots which is called Nicobar group of islands, जो कि सेपरेटेड है from the Andaman group of islands by the wide gap of 160 kilometre with heavy tidal flow. तो यहाँ पर आप मुझे ये बताइए कि निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स और Andaman Nicobar sorry Andaman group of islands को जो सेपरेट करती है लाइन, ठीक है, उस लाइन का नाम क्या है, क्या हम उसे कहते हैं, ठीक है।
देन बात करते हैं the genus Septemeranthus. It has a distinct vegetative morphology. इसकी एक आपकी डिफरेंट, डिस्टिंक्ट वेजिटेटिव मॉर्फोलॉजी है, ठीक है। इनफ्लोरेसेंस आर्किटेक्चर और फ्लोरल करेक्टर है। The leaves of the plant, leaves जो होती हैं इसकी are heart shaped and very long tip होती है। और जो बात करें ओवरी, फ्रूट एंड सीड्स की, they are earthen pot shaped, earthen pot shaped के होते हैं इनके ovary, fruit and seeds. The flower have five persistent brackets having the conspicuous margins. Then बात करते हैं इस नाम की, जो आपका जीन्स है, ठीक है, इस parasitic flowering plant का, विच इज कॉल्ड, Septemeranthus, ठीक है। तो जो आपका Septemeranthus है, ठीक है, is derived from a Latin word septem. जो आपका ये जीन्स का नाम है, ठीक है, Septemeranthus, ये ड्राइव हुआ है, लैटिन वर्ड है आपका एक सेप्टम, जिसका अर्थ होता है seven, referring to the arrangement of flowers. The genus belongs which are hemiparasites are partially dependent on their host plants for nutrition. तो जो आपके हेमी पैरासाइट्स होते हैं, ठीक है, प्लांट्स जो कि हेमी पैरासाइट्स होते हैं वो पार्शली डिपेंड होते हैं on their host plants for the nutrition. For instance, the newly discovered plant that derives nutrients from its host has green leaves capable of photosynthesis. तो इसकी ये आपकी यूनिक बात है जो आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। ये न्यूली, वैसे तो हेमी पैरासाइट्स जो आपके प्लांट्स होते हैं वो डिपेंड करते हैं न्यूट्रिशन के लिए किसके ऊपर, जो आप जिस भी होस्ट प्लांट के ऊपर ये उगते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस नहीं होता है, ठीक है, कोई भी प्रोसेस नहीं करते, जितना भी न्यूट्रिशन होता है होस्ट प्लांट से ही प्राप्त करते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या देखने को मिला है कि जो आपका न्यू स्पीशीज़ ये देखने को मिली है parasitic flowering plant की, ठीक है, इसकी ग्रीन लीव्स हैं जो कि कैपेबल है फोटोसिंथेसिस की, ठीक है। तो इस वीडियो में यही जानकारी थी, आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी। वीडियो को आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और अपने सभी दोस्तों से शेयर जरूर करना है।